जय माता रानी दोस्तों I hope आप सभी नवरात्रों में बहुत ज़्यादा बिज़ी होंगे, माता रानी की सेवा कर रहे होंगे और आपके नवरात्रि बहुत ही शुभ और मंगल में जा रहे होंगे। आप सभी को माता रानी का आशीर्वाद इसी प्रकार से प्राप्त होता रहे दोस्तों। तो इसी आशा के साथ हमारी माता रानी से प्रार्थना है कि वो हम पर और हमारे परिवारों पर इसी प्रकार से कृपा बनाए रखें। आज की जो वीडियो विशेष है वो है कि जब हम कन्या पूजन करते हैं तो हम उन्हें क्या क्या गिफ्ट दे सकते हैं। तो ऐसे कुछ मैं आइडियाज़ आज आपको देने वाली हूँ। और इसमें क्या है कि कन्या पूजन जो होता है ना, वो अपनी सामर्थ्य के अनुसार, अपनी बजट के अनुसार होता है। तो जैसा भी आपका बजट हो आप वैसा गिफ्ट कर सकते हैं दोस्तों। लेकिन कन्या पूजन अवश्य करना चाहिए। बिना कन्या पूजन के हमारे नवरात्रि संपूर्ण नहीं माने जाते। बेशक आप एक ही कन्या का पूजन क्यों ना करें, आ, एक का भी कर सकते हैं, तीन, पाँच, सात, ग्यारह, जितना भी मिल जाए कन्या का पूजन कर सकते हैं। और गिफ्ट आप उनको ज़रूर दें, चाहे छोटा सा ही गिफ्ट क्यों ना दें। तो देखिए, गिफ्ट में आप कोई भी पूजा का सामान दे सकते हैं, किसी भी प्रकार का, जो भी आपकी सामर्थ्य हो वो दे सकते हैं। साथ में आजकल ये जो ट्रेंडिंग में बहुत ज़्यादा चल रहे हैं, इस तरीके के ये डब्बे चल रहे हैं। आप चाहें तो देखिए, जब आप इनको बच्चों को देते हैं तो इन्हें या तो किचन में भी यूज़ किया जा सकता है, एज अ लंच बॉक्स भी यूज़ किया जा सकता है, या बच्चे अपनी कोई भी एक्सेसरी रखने के लिए इन्हें एज अ बॉक्स के रूप में भी यूज़ कर सकते हैं। तो बहुत ही अच्छी चीज़ है, यूजेबल चीज़ है। इसमें भी कई तरह की क्वालिटी आती है, तो कोशिश करके आप थोड़ी फ़ाइन क्वालिटी दें, क्योंकि देखिए आप इनमें चाहें तो ड्राई फ्रूट भर के भी दे सकते हैं, हलवा पूड़ी रख करके दे सकते हैं, तो काफ़ी अच्छे हैं। तो ये देखिए, यहाँ पर मुझे ये बहुत ही अच्छा लग रहा है। इसकी जो प्राइसेस हैं वो ट्वेल्व पीस हैं थ्री सिक्सटी में, तो प्राइस भी मुझे ठीक ही लग रहे हैं। ये लीक प्रूफ एक तरीके से बॉक्स है, ये देखिए, और इसका जो लिड है वो अच्छे से टाइटली बंद हो रहा है। कंटेनर की तरह भी आप इसे यूज़ कर सकते हो। तो थ्री सिक्सटी की रेंज में ये भी थ्री सिक्सटी में है। और इससे पहले जो मैंने सबसे स्टार्टिंग में दिखाए थे ना, वो 140, यानी कि इन्होंने यहाँ पर सबसे कम रेंज के 140 वाले ही हैं। बाकी ये मीडियम रेंज में 360 के काफ़ी अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। तो आप इसमें कुछ रख करके भी बच्चों को गिफ्ट कर सकते हैं। ये भी 360 की ही रेंज में है, तो अपनी पसंद से आप दे सकते हैं। अच्छी बात यह है कि 12 मिल जाते हैं। हम कन्या को जो पूजन करते हैं ना, मोस्टली 11 कन्या बिठाते हैं और एक लांगुर बिठाते हैं, तो आप इन्हें दे सकते हैं। और इसके बाद में दोस्तों पूजा का कोई भी आइटम आप दे सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, ये थोड़े और ज़्यादा अच्छी क्वालिटी है। ये फोर फिफ्टी का सेट है ट्वेल्व का, तो आप जैसा आपका बजट हो आप इन्हें भी गिफ्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आप गिफ्ट हैम्पर बना करके भी कन्या को दे सकते हैं। गिफ्ट हैम्पर में आप चाहें तो बच्चों की खाने की चीज़ें रख सकते हैं, स्टेशनरी की चीज़ें रख सकते हैं, या फिर गर्ल्स की एक्सेसरीज़ जो होती हैं वो रख सकते हैं। अब यहाँ पर देखिए, ट्रेंडिंग में एक चीज़ और बहुत ज़्यादा चलती है, वो चलती है प्लेट्स। ये सेक्शन वाली प्लेट्स हैं। रेट भी मैं आपको साथ ही साथ दिखाती जाऊँगी। तो किसी का इसमें भी ट्वेल्व का ही सेट बनाया हुआ है। तो ये देखिए, ये टू फोर्टी की है, ट्वेल्व है, तो काफ़ी अच्छी हैं, बहुत ही सुंदर है, प्यारी प्यारी सी हैं। बच्चे भी बहुत खुश हो जाते हैं जब कार्टून वाली उन्हें प्लेट्स मिलती हैं।
और यहाँ पर ये थ्री सिक्सटी का है। जैसे जैसे प्लास्टिक की क्वालिटी थोड़ी सी बढ़ेगी या चीज़ का साइज़ बढ़ेगा, वैसे ही प्राइस भी बढ़ता रहेगा। तो बस आपका जितना भी बजट हो आप उतनी तरह की ले सकते हैं। यहाँ पर देखिए तरह तरह की प्लेट्स हैं और ये भी बारह का ही सेट है और ये फोर एट्टी का है। तो इस बड़े साइज़ की प्लेट है, इसलिए इसका भी प्राइस बढ़ा हुआ है। तो देखिए इस तरीके से आप प्लेट्स भी दे सकते हैं। ये देखिए, और ये भी फोर एट्टी का है। ये सेक्शन वाली बड़ी प्लेट है, बहुत ही सुंदर है। इसके बाद में दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा पसंद की जाती है, लड़कियाँ बहुत पसंद करती हैं, कन्याएँ बहुत ही ज़्यादा पसंद करती हैं, वो करती हैं हेयर बैंड्स को। थ्री सिक्सटी का बारह का ये सेट है। रबर बैंड होते हैं तरह तरह के, आजकल तो बहुत ज़्यादा रबर बैंड बहुत ही प्यारे प्यारे आ रहे हैं, आप देख सकते हैं। और हेयर बैंड्स बहुत अच्छे आ रहे हैं, तो इन्हें आप गिफ्ट कर सकते हैं। इन सारी चीज़ों को आप चाहें तो इनका भी गिफ्ट हैम्पर, सारी चीज़ें एक एक रख करके गिफ्ट हैम्पर की तरह से बना सकते हैं। ये देखिए फ्लावर का ये पार्टी वेयर है एक तरीके से, बहुत ही सुंदर सा है। थ्री सिक्सटी रुपीज़ में है, कोई टू फोर्टी में है। तो बहुत ही अच्छे प्यारे सुंदर से ये चीज़ें हैं और इनकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है। यहाँ पर देखिए ये पेन और फ़ैन दोनों चीज़ें एक साथ है, तो ये एक थोड़ा अलग सा आइटम है। पेन भी है इसमें और फ़ैन भी है। जैसे बच्चा वैन वगैरह में कहीं भी जाता है तो अक्सर गर्मी लगने लग जाती है, तो इससे हवा भी कर सकते हैं बच्चे। और ये थोड़ा सा सिंपल है हेयर बैंड्स जो बच्चे यूज़ करते हैं। तो इस तरीके से आप काफ़ी सारी गर्ल्स की एक्सेसरीज़ दे सकते हैं अपनी बजट में, जो भी आपके बजट में बनता हो। और यहाँ पर देखिए टियारा आदि जो होते हैं ना पार्टीज़ में बच्चे लगाते हैं, वो भी यहाँ पर अवेलेबल हैं। तो बहुत अच्छी अच्छी सी चीज़ें होती हैं इस तरीके से, तो कन्याएँ बहुत ही खुश हो जाती हैं। देखिए आप चुनरी आदि भेंट कर सकते हैं, लेकिन ये चीज़ें यूज़ेबल होती हैं इनसे ज़्यादा, क्योंकि जब कन्याएँ हमारी दी हुई चीज़ों को यूज़ करती हैं ना, तो कहीं ना कहीं हमारी माता रानी हमसे बहुत प्रसन्न होती हैं। देखिए कितने प्यारे प्यारे कन्याओं के टियारा जो होते हैं ना, सर पे लगाते हैं गर्ल्स। और यहाँ पर देखिए इनमें हेयर्स भी निकले हुए हैं, इस तरीके के हेयर क्लिप्स हैं, बहुत ही सुंदर हैं, इनमें हेयर्स भी लटके हुए हैं, एकदम स्टाइलिश गर्ल हो जाएंगी। और आप चाहें तो बच्चों को देखिए पिगी बैंक भी दे सकते हैं, गुल्लक दे सकते हैं बच्चों को। और इस तरीके के छोटे छोटे पर्स आते हैं, कॉइन पॉकेट्स आते हैं, उन्हें आप दे सकते हैं बच्चों को, पाउचेस दे सकते हैं स्टेशनरी से रिलेटेड। तो देखिए छोटे छोटे पर्स हैं, बहुत ही सुंदर लगती हैं कन्याएँ जब इन्हें साइड में इन्हें लटका के चलती हैं ना, सारे अपने कन्या पूजन के पैसे इनमें इकट्ठे करके रखती हैं। तो इस तरीके से आप इन्हें भी गिफ्ट कर सकते हैं यहाँ पर। और मैं आपको प्राइस आप देख सकते हैं, कोशिश कर रही हूँ कि आप सारे प्राइजेस देख पाएँ, कंपैरिजन कर पाएँ कि जहाँ से आप ख़रीद रहे हैं वहाँ पे ठीक है कि नहीं है। पेंसिल बॉक्स आप दे सकते हैं। कन्या पूजन का जो सर्वोत्तम गिफ्ट माना जाता है वो माना जाता है विद्या से रिलेटेड चीज़ें, जैसे कि कोई भी आप पुस्तक भेंट कर सकते हैं, कॉपियाँ भेंट कर सकते हैं, pencil, rubber, sharpener, pen, pencil box, geometry, जो भी एजुकेशनल चीज़ें होती हैं ना वो आप भेंट कर सकते हैं। तो इससे माता सरस्वती का विशेष हमें आशीर्वाद मिलता है, हमारी जो संतानें होती हैं उनके ऊपर भी माता सरस्वती की कृपा होती है। जितना ज़्यादा हम विद्या दान करते हैं उतना ही ज़्यादा हमारे पास विद्या आती है, यानी कि विद्या से रिलेटेड चीज़ें आप ज़रूर दान करें। और पेंसिल बॉक्स आदि तो मैंने बता ही दिए, आप एजुकेशनल चीज़ें ज़्यादा से ज़्यादा दान करें। और पेन और यहाँ पर लंच बॉक्स आप दे सकते हैं और उन्हें खाली बिल्कुल ना दें, उनमें कुछ ना कुछ रख के अवश्य रूप से दें। और इस तरीके से आप देखिए लंच बॉक्स और बॉक्सेस आदि तो सभी देते रहते हैं, उससे अलग हट के यदि आप कुछ देना चाहते हैं तो वो वाटर बॉटल आप दे सकते हैं। इस तरीके से यहाँ पर वाटर बॉटल आप कार्टून की, छोटे बच्चे हैं तो कार्टून से की देंगे तो बहुत ही खुश रहते हैं, थोड़े से बड़े बच्चे हैं तो आप इस तरीके की सिंपल बॉटल भी दे सकते हैं। यहाँ पर ये जो बॉटल है ये फोर्टी रुपये की बताई है और फोर्टी रुपीज़ के हिसाब से मुझे यहाँ पर बॉटल की क्वालिटी इतनी ज़्यादा अच्छी नहीं लगी है। तो बहुत ही अच्छी अच्छी बॉटल्स आ जाती हैं, बट ये बॉटल्स मुझे पसंद नहीं आई हैं। तो इस तरीके से आप पानी पीने की बॉटल बच्चे को दे सकते हैं। रेगुलर बच्चा स्कूल लेकर के जाएगा तो कहीं ना कहीं आपको आशीर्वाद ज़रूर मिलेगा माता रानी का। अब देखिए आने वाले समय में वाटर बॉटल का बहुत ही यूज़ होता है, बच्चे स्कूल वगैरह में पानी लेके जाते हैं तो वाटर बॉटल बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। और यहाँ पर देखिए गुल्लक बहुत ही प्यारी प्यारी सी आ रही है, प्लास्टिक में है, आप गुल्लक अपने अनुसार अपने बजट के अनुसार दे सकते हैं। बहुत ही अच्छे अच्छे डिज़ाइन की गुल्लक भी आ रही हैं। और इसके बाद में देखिए सिपर आते हैं, सिपर भी आप बच्चों को दे सकते हैं। तो इस तरीके से आप इनमें से कोई भी आप गिफ्ट दे सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों जो भी हमारे आजकल के एनवायरनमेंट की रिक्वायरमेंट है वो है प्लांट्स, पौधे। तो ये यूनिक सा आइडिया है, मेरी अपनी सोच है, आप चाहें तो इसे स्किप भी कर सकते हैं, आप चाहें तो बच्चों को बाकी और चीज़ें दें, लेकिन एक एक पौधा अवश्य रूप से दें। पौधा आप तुलसी का भी दे सकते हैं, रोज़ का, गुलाब का दे सकते हैं, चंपा चमेली किसी का भी दे सकते हैं जिसमें सुगंधित फूल आते हों, या बहुत ही सुंदर सा पौधा कोई भी आप दे सकते हैं। जब बच्चा उस पौधे को लगाएगा, उसकी केयर करेगा, तो उसे भी जिम्मेदारी का भाव होगा और प्रकृति से प्रेम होगा बच्चों को। तो आप इस ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं पौधा देने के लिए। गिफ्ट हैम्पर आप छोटी छोटी सी चीज़ों को लेकर के उनका आप बंच बना लें और उनकी बढ़िया सी पैकिंग कर दें और उसके बाद हमारा गिफ्ट हैम्पर तैयार हो जाएगा। गिफ्ट हैम्पर के अंदर आप क्या-क्या रख सकते हैं? फैशन एक्सेसरीज़, गर्ल्स आजकल तो पता ही है कितने मतलब फैशन का दौर चल रहा है, गर्ल्स के ज़्यादा फैशन्स होते हैं, तो आप फैशन से रिलेटेड बहुत सारी चीज़ें छोटी-छोटी आप इकट्ठा करें, उनका गिफ्ट हैम्पर बना दें। चॉकलेट, टॉफ़ी, खाने पीने की चीज़ें जो भी होती हैं उनका भी आप गिफ्ट हैम्पर बना सकते हैं। स्टेशनरी की सारी चीज़ों को मिक्स करके आप अपनी रुचि के अनुसार और अपने सामर्थ्य के अनुसार, बजट के अनुसार भी गिफ्ट हैम्पर तैयार कर सकते हैं। मार्केट में भी आजकल गिफ्ट हैम्पर तैयार मिल रहे हैं, लेकिन आप जब गिफ्ट हैम्पर लें तो आप ध्यान से देख करके लें, क्योंकि वो चार चीज़ें अच्छी क्वालिटी की रख देते हैं तो चार ख़राब भी रख देते हैं प्रॉफिट कमाने के लिए, तो आप ध्यान से देख करके ही लें, या फिर अच्छा तो यह है कि आप खुद ही गिफ्ट हैम्पर तैयार कर लें। इसके अलावा दोस्तों आप गेम्स के आइटम यानी कि खेलने कूदने की चीज़ें भी बच्चों को दे सकते हैं, जैसे कि जंपिंग रोप्स, आप लूडो गिफ्ट कर सकते हैं, चेस गिफ्ट कर सकते हैं। तो जो भी आपके बजट में बैठता हो आप उसमें से खेलने की कोई भी चीज़ बच्चों को दे सकते हैं, बॉल्स भी दे सकते हैं।
तो इससे बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश रहते हैं और जब बच्चे खुश होकर के हमारे घर से जाते हैं और तो हमारे घर में भी उसी प्रकार की खुशियों का वास सदैव रह जाता है। तो आप इस प्रकार से कन्याओं को बेशक छोटे से छोटा गिफ्ट दें, पूरी श्रद्धा भाव के साथ आप दें। जब आप गिफ्ट दें तो गिफ्ट के साथ में आप बच्चों को जब आप खाने खाना परोसें तो उन्हें अच्छी प्रकार से जिवाएँ। ऐसा नहीं है कि फटाफट फटाफट बस सामान रखा और कन्याओं को विदा कर दिया, ऐसा नहीं है। इत्मीनान से आप बैठिए और उन्हें खिलाइए अच्छी प्रकार से, चाहे उन्हें भूख नहीं है तो थोड़ा थोड़ा उन्हें अवश्य खाना चाहिए। उनका तिलक करिए, उनका पूजन करिए अच्छे प्रकार से, उन्हें गिफ्ट दीजिए और गिफ्ट के साथ में कुछ दक्षिणा अवश्य रूप से दीजिए, कुछ फल ज़रूर दान करिए बच्चों को। फल, दक्षिणा और कुछ गिफ्ट। गिफ्ट में बेशक चाहे आप एक पेंसिल ही क्यों नहीं दे रहे हो, ऐसा कोई आवश्यक नहीं है कि आप हंड्रेड रुपीज़ पर बच्चा ही आप गिफ्ट दें, चाहे आप दो रुपये की पेंसिल गिफ्ट करें। बस बात है श्रद्धा की, आपको पूरी श्रद्धा के साथ में कन्या का पूजन करना है और आगे भी आपको संकल्प लेना है कि इसी प्रकार से हम कन्याओं का सम्मान करेंगे और अपने बच्चों को इस कन्या पूजन में आपको अपने बच्चों को ज़रूर शामिल करना है, खासकर लड़कों को शामिल कीजिए, उनसे कन्याओं के चरण धुलवाइए, उनके पूजन कराइए। तो इससे क्या होता है, हमारे बच्चों के अंदर भावना आती है, कन्या के प्रति सम्मान की भावना जागृत होती है। यदि परिवार का प्रत्येक बच्चा कन्या का सम्मान करेगा तो हमारे समाज से बहुत सारी जो भी कुरीतियाँ हैं, जो भी गंदगी है, जो भी समाज का जो भी गलत पक्ष है, वो सब समाप्त हो जाएगा। तो इस प्रकार से कन्याओं के लिए हम सिर्फ तन से कन्याओं का पूजन ना करें, बल्कि हम और हमारी संतानें मन से कन्या का पूजन करें। तो I hope मेरे ये आइडियाज़ आपको बहुत अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगी है, ज्ञानवर्धक लगी है तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखिए दोस्तों। और आपके अगर इससे अलग कुछ आइडियाज़ हो कन्याओं को गिफ्ट देने के तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर शेयर करें दोस्तों। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।